इस मट के संगराचार आभी मुद्देश्वरा नंद सुरस्वती है आज हुआ युद्ध्या पहुंचे आज इधर लोकलेटीन से बातचीत करेंगे और बताएंगे कि क्या उद्धेश आनेगा युद्ध्या तो हम शक्ती प्राप्त करने के लिए क्योंकि गऊमाता जो हमारी प्रतिष्फा है आज उनकी अप्रतिष्फा हो रही है हम चाहते हoka कि देश व्यापी अवियान चला करके गऊमाता को राश्टमाता के रूप में प्रतिष्चित किया जाए जे जो केंदर सरकार है यह जो हमारी राजी की सरकारे हैं इन्होंने अपराद किया है कि पशु की सूची में हमारी गाय को रखा है जो कि हम पशु नहीं मानते हैं उसको तो पशु सूची से अटाया जाए माता के रूप में उनको प्रतिश्चित किया जाए यह जो कारी है और उ इसलिए हम योटिया आये यात्रा कितने दिनों में बिरिंदावन पहुंचे होगा यह जो हमारी यात्रा है यह देखिए 36 प्रदेश है भारत के हम चाहते हैं कि 36 प्रदेश में गाई की चर्चा सुरू हो जाए क्योंकि अखिल भारती इस चर्चा को मिलना चाहिए और दूसर इस तरह से 36 में जल्दी जल्दी भी जाएंगे हमारे पास तो वह प्लैन नहीं है कि हम यहां से बड़े महाँ चले जाए सब दूसरे प्रदेश की दूरी में एवसत रोज 1,000 किलोमीटर हमारे चलना पड़ेगा तो हम एक जग़ां जाएंगे लए जल्दी जल्दी काम करक इस तरह से 36 दिन में हम 36 प्रदेश को कवर करेंगे और एक दिन आयोध्या जी का और एक दिन मुद्दावन का ऐसे 38 दिन की हमारी यात्रा है पराजी तिरुपती बाला जी के प्रसाद को लेकर एक नया विबाद कड़ा हो किया है कहा जा रहा है कि राम मंदिर की जब प्रण प्रदेश्ठा हो रही थी तो उसमें भारी मात्रा में प्रसाद अयोध्या भी आया था कैसे देख रहा है देखिए ये विबाद शब्द जो है बहुत छोटा है ऐसा हम समझते हैं ये तो बहुत बड़ा अपराद हुआ है और इस अपराद को करने माला क्या है कौन है और उसकी मनशा क्या है इसको जल्दी ही जनता के सामने स्पष्ट होना चाहिए और यहां पर लोग आये थे श्रदा से आये थे एक लाख लड़ू वहां से बेजे गए एक लाख लड़ू एक व्यक्ति नहीं खाता है हमारे यहा के मन में अब समस्या हो गई है उनको लगता है कि हमसे बड़ा दोश हो गया हमसे बड़ा पाप हो गया अब हमारी पवितरता खंडित हो गई तो सबसे पहले तो हमने से लोगों ने पूछा तो हमने बताया है कि आप पंचगव्य का प्राशन करिए यत तो अगस्तिकतम पा तो पहले तो पंजगवी का प्राशन करके एपने शरीर के अंदर के खी पाहँ को नश्ट करें, उसके बाद जो मन में बाद है उसके लिए गई माता के बारे में सपत घरांड करें, कि अब हम गव मतदाता बनेंगे और गव मतदाता बन करके उसी पार्टी प्रत्याशी को ओड देंगे जो गव माता के बारे में साथ कोष ना कर देगा सपतफ्पूरबग कि हम अगर सत्ता में आए तो हम गव माता की प्रतिष्ठा के लिए कार्य करेंगे उससे उनका पाप दूर होगा और यहां के लोगों को भी सोचना चाहिए था कि लड़ू आया है तो उसकी जाच करवा लें लेकिन भरोसा किया गया भरोसा तो सब करते हैं इसलिए दोस्त नह हम पूजा जा सकता है लेकिन अभी इतनी बड़ी बात आने के बाद हम यह चाहते हैं कि आयोध्या के संतों महंतों और आयोध्या का जो एतिश्ठ टुस्ट है इस ट्रस्ट को भी पहल करनी चाहिए और जैसे वहाँ यह कड़बडी हुई क्यों हुआ कि अधिकारियों के ज वाले किया जाए बाकी वेवस्ता सरकारी बात यह है कि तिरुपती में हमने बताया है कि तीन लाग करोड रुपिया हम लोगों ने अपने घर से ले जा करके वहां दे दिया अभी उनके पास तीन लाग करोड का सर्प्लस एमाउंट है 11,000 किलो से जादा सोना हम लोगों ने दान कर दिये इसी तरह से जाने और कितनी संपत्तिया है इतनी संपत्ति होते हुए भी बजार का खरीदा हुआ घी भगवान के भोक के लिए उव्योग कर रहे हो कैसे यह कर सकते हो तुम्हारे पास पैसा है तुम अपने घर में अच्छ समाज ने आपको बरपूर धन दिया है फिर उसके बाद भी आप बजार से खरीद करके और जैसा तैसा प्रयोग लाते हो तो यह नहीं होना चाहिए इसी तरह से रामलला के बोग के लिए और इसी तरह से विश्वनाद के बोग के लिए और सब जगा के लिए अब ये मंदि दर्शन करने कब जाएंगे दर्शन करने कल हम रामकोट की परिक्रमा करेंगे सबसे पहले अभीजित महुर्त में साड़े ग्यारा बजे के लगबग छेरेश वर भगवान की पूजा अर्चना करेंगे फिर वहां से रामकोट की परिक्रमा करके बगवान को प्रणा करेंग सब्सक्राइब अच्छे महीन होँ चुका तभी हमने खाए थाकि राम लला का क्रशन करने उन तभ कट वह जा उने के लिए अभी मुकष कोने के लिए हम तभी जाएंगे जब जरस जाएंगे जिन स्टाइब के लिए बहुआ चरी रामनीय चिंप प्रदेनसुर संतिर्ग हिट उन रामलला के सामने हम तब जाएंगे जब गव माता को राश्थ्र माता घोशित करा लेंगी और राश्ट्रमाता का दूद्ध दू करके कटोरे में लेकर के संतों महंतों के साथ हम दर्शन करने जाएंगे, ये भगवान हम आये हैं और तुमारे लिए राश्ट्रमाता का दूद लाए है।